नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 27 मार्च शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर को गंभीरता से लिया जाना चाहिए। पिछले साल राजस्थान में 18 मार्च को कोरोना के 17 केस थे, लेकिन अब एक साल बाद भी केस बढ़ रहे हैं। हम चाहते हैं प्रदेश में कोरोना नहीं फैले। जरूरत पड़ेगी तो हम सख्ती करेंगे, हम लॉकडाउन नहीं लगाएंगे, लेकिन लॉकडाउन के बिना भी हमें बहुत सख्ती करनी पड़ेगी। उन्होंने आज जयपुर में प्रदेश के 14 कार्यों का ऑनलाइन शिलान्यास और लोकार्पण करते हुए ये बात कही। गहलोत ने कहा कि महाराष्ट्र, केरल, दिल्ली और पंजाब में हालात खराब हैं। कोरोना काल के बीच रविवार से हवाई सेवाओं के लिए समर शेड्यूल शुरू होने जा रहा है। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से अलग-अलग एयरलाइंस ने एक दर्जन नई उड़ान शुरू करने का प्रस्ताव दिया है। इनमें कई नए शहर जयपुर से जुड़ेंगे। वहीं वर्तमान शहरों के लिए संचालित विमानों की संख्या में भी इजाफा होना तय है। जयपुर से फिर से वडोदरा, जालंधर और लखनऊ के लिए सीधी उड़ान भी शुरू होगी। एक बार फिर से इंडिगो एयरलाइंस जयपुर से 25 से ज्यादा उड़ानों का संचालन करने के मामले में सिरमौर रहेगी। सूरजगढ़ में पुलिस ने नाकाबंदी तोड़कर भागने व पुलिस की गाड़ी को क्षतिग्रस्त करने के आरोप में चार युवकों को शुक्रवार शांति भंग करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। पिलानी थाने से सूचना मिली थी कि एक संदिग्ध कैंपर गाड़ी में कुछ युवक सवार हैं, जो कि पिलानी में की गई नाकाबंदी तोड़कर सूरजगढ़ की ओर भागे हैं। इस बीच सूरजगढ़ पुलिस ने कस्बे में नाकाबंदी कराई तो वहीं गाड़ी चालक फिर से नाकाबंदी तोड़कर जाखोद गांव की ओर भाग गए। पुलिस ने पीछा किया और पकड़ लिया। जयपुर में तीन मंत्रियों ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मुलाकात की। इसे शिष्टाचार मुलाकात बताया जा रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार कैबिनेट मंत्री रघु शर्मा, प्रताप सिंह व सुभाष गर्ग ने मुख्यमंत्री से भेंट की। अब तक राजस्थान बॉर्डर पर ही सेना की गश्त में उपयोग होने वाले राजस्थानी ऊंट अब लेह लद्दाख में चीन बॉर्डर पर भी दिखेंगे। बीकानेर में 50 डिग्री तापमान में रहने वाले चार ऊंट बीते चार साल से लेह में माइनस बीस डिग्री तापमान में रह रहे हैं। ये अच्छी तरह सर्वाइव भी कर चुके हैं। इतने कम तापमान में डीजल पेट्रोल जम जाते हैं, इसलिए वहां वाहनों से गश्त नहीं हो सकती। ऐसे में ड्रोन या फिर पैदल ही गश्त होती है। अब लेह का defence institute for high altitude research centre Rajasthani ऊंटों से भारत चीन बॉर्डर पर गश्त कराना चाहता है। जलदाय विभाग के जल जीवन मिशन के अंतर्गत राज्य स्तरीय योजना स्वीकृति समिति की बैठक अतिरिक्त मुख्य सचिव सुधांश पंत की अध्यक्षता में हुई। बैठक में प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में मिशन के तहत 2178 परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की गई। इससे प्रदेश के नौ हजार सात सौ पैंसठ गांवों में इक्कीस लाख पचपन हजार नौ सौ इकतालीस घरों को नल से जल कनेक्शन दिए जाएंगे। जलदाय विभाग में गत करीब डेढ़ माह में आयोजित एसएलएसएससी की ये चौथी बैठक थी। इसमें भारत सरकार में जल शक्ति मंत्रालय के अधिकारियों के अलावा राज्य में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग के संबंधित अधिकारी शामिल हुए।
वाहनों को फाइनेंस मुक्त कराने व आरसी लेने में हो रहे फर्जीवाड़े को रोकने के लिए परिवहन विभाग ने नया कदम उठाया है। इसके तहत अब किसी भी वाहन को लोन मुक्त करने से पहले टू स्टेप वेरिफिकेशन किया जाएगा, यानी ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन भी सत्यापन होगा। इस संबंध में परिवहन आयुक्त रवि जैन ने आदेश जारी किए हैं। वाहनों पर हाइपोथिकेशन हटाने के लिए आवेदक को फॉर्म 35 प्रस्तुत करना होता है। बैंक ये फॉर्म ऑफलाइन भेजता है। और अब खबरें श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। रंगों का त्यौहार होली इलाके में 28 और 29 मार्च को मनाया जाएगा। पर्व को लेकर लोगों में उत्साह है। हालाँकि कोरोना संकट के चलते इस बार सार्वजनिक आयोजनों पर रोक है, लेकिन शाम के चार बजे से रात के 10 बजे तक सार्वजनिक आयोजनों की छूट दी गई है। ऐसे में होलिका दहन को लेकर कोई परेशानी नहीं होगी। शहर में जगह जगह होलिका दहन की तैयारियाँ की गई है। श्रीगंगानगर में पदमपुर मार्ग स्थित कल्याण भूमि परिसर में शनिवार को रामबाग हॉल का लोकार्पण किया गया। परिसर में इस हॉल का निर्माण मृत्यु के बाद होने वाले रस्म दाह का आदि आयोजनों के लिए किया गया है। इस अवसर पर मुख्य अतिथि श्री जगदम्बा अंध एवं मूकबधिर विद्यालय के संस्थापक स्वामी ब्रह्मदेव ने कहा कि ये हॉल सभी के लिए उपयोगी होगा। उन्होंने कहा कि श्री गंगानगर में कल्याण भूमि को बेहद अच्छे तरीके से व्यवस्थित किया गया है। कार्यक्रम में सांसद निहाल चंद, विधायक राजकुमार गौड़, नगर परिषद के सभापति करुणा चांडक, मूलचंद गेरा, ताराचंद मोदी तथा नथुराम बाजोरिया भी अतिथि के रूप में उपस्थित रहे। पूर्व गृह मंत्री प्रोफेसर केदार की 28वीं पुण्यतिथि पर शनिवार को श्री गंगानगर में उनके समाधि स्थल और केदार चौक प्रतिमा स्थल पर कार्यक्रम हुआ। प्रोफेसर केदार मंच के तत्वाधान में हुए कार्यक्रम में स्वर्गीय प्रोफेसर केदार को श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए। कार्यक्रम में विधायक राजकुमार गौड़, तपोवन ट्रस्ट के अध्यक्ष महेश पेड़ीवाल, मंच के कुलदीप सिंह केपी, दलबीर सिंह बराड़, तेज प्रताप यादव, भोपाल असवाल, मातूराम शंकर असवाल, हरिकृष्ण कपिल, कुलदीप गोदारा, प्रोफेसर ओम बिश्नोई, अजय सिंधी, नरेश सेतिया, श्याम सुंदर शर्मा, पूर्व पार्षद रमेश गर्ग, सुशील शर्मा, राजकुमार किंगर, राजकुमार जोग, राजेश भारत एडवोकेट सहित अनेक गणमान्य नागरिकों ने भाग लिया। वे प्रोफेसर केदार को श्री गंगानगर का गांधी बताते हुए नमन किया। श्री गंगानगर जिला मुख्यालय पर एक कार्यक्रम में भाग लेने पहुँचे क्षेत्रीय सांसद निहाल चंद का किसानों ने शनिवार को विरोध किया। हालाँकि सांसद व किसानों का आमना सामना तो नहीं हो पाया, फिर भी किसान तीन कृषि बिलों और सांसद निहाल चंद के विरोध में काले झंडों सहित प्रदर्शन कर लौट गए। किसान आर्मी के गुलाल सिंह बराड़ ने बताया कि पदमपुर रोड कल्याण भूमि में एक कार्यक्रम में सांसद के पहुँचने की जानकारी मिलते ही बड़ी संख्या में किसान भी वहाँ पहुँच गए, लेकिन पुलिस ने किसानों को भीतर नहीं जाने दिया। इस पर किसानों में रोष फैल गया। श्रीगंगानगर में बाबा खेत्रपाल का होली मेला शनिवार और सुबह से शुरू हो गया है। पहले ही दिन बड़ी संख्या में पहुँचे श्रद्धालुओं ने बाबा के दरबार में धोख लगाई। बाबा के मंदिरों में धोख लगाने का सिलसिला कल रविवार को भी जारी रहेगा। पुरानी आबादी उदाराम चौक स्थित बाबा खेत्रपाल मंदिर, सूरतगढ़ रोड स्थित खेत्रपाल मंदिर, सेतिया कॉलोनी स्थित खेत्रपाल मंदिर में दिन भर श्रद्धालुओं की कतार लगी रही।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को निकट भविष्य में संगठन की बैठकों के लिए किसी उधारी के स्थान की तरफ नहीं ताकना पड़ेगा। यदि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आगामी जून जुलाई माह में भाजपा का अपना कार्यालय भवन बनकर तैयार हो जाएगा। श्रीगंगानगर में सूरतगढ़ रोड के नजदीक सद्भावना नगर में 100 गुना 205 फीट साइज के भूखंड पर करीब एक साल से इस भवन का काम चल रहा है। भाजपा जिला उपाध्यक्ष संजय महिपाल ने बताया कि तीन मंजिला ये भवन अत्याधुनिक सुविधाओं वाला होगा। अभी इसका ढांचा तैयार हो चुका है। आगामी तीन माह में इसके प्लस्तर, फर्श, फर्नीचर और रंग रोगन का कार्य पूरा हो जाने की उम्मीद है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।